सो, पिछले वीडियो में हमने देखा था जो हमारी लिस्ट होती है वो एच टी एम एल के अंदर हम कैसे क्रिएट करते हैं। I hope आपको समझ आया होगा। और जो मैंने आपको एक टास्क दिया था लास्ट में कि आपको जो डिस्क्रिप्शन लिस्ट है वो आपको खुद से ट्राई करनी है और उनको क्रिएट करना है। और आज की वीडियो का हमारा टॉपिक रहेगा tables in H T M L, कि हम एच टी एम एल के अंदर टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं। तो पहले देखते हैं कि एच टी एम एल के अंदर हमारी टेबल क्या होती है। तो देखो, आपने स्कूल टाइम में, कॉलेज टाइम में देखा होगा कि टेबल हमारी कुछ इस टाइप से होती है, जैसे आपका रोल नंबर है, आपका नेम है, आपका फादर नेम है, वो टीचर्स एक टेबल के अंदर क्रिएट करते हैं। और जहाँ पे ऐसे लाइन होती है और ऐसी भी लाइन होती है, मीन्स वर्टिकल भी और हॉरिजॉन्टल भी लाइन होती है, और उनके अंदर हम कुछ बॉक्स टाइप से बनाते हैं, वो हमारे सेल कहलाते हैं। ठीक है, तो हम वो क्रिएट भी करेंगे और देखेंगे कि हम टेबल्स कैसे क्रिएट करते हैं। I hope आपको कुछ आइडिया लग गया होगा कि मतलब एच टी एम एल के अंदर टेबल्स कैसे होती है। तो मैं एक बार आपको सर्च करके भी दिखा देता हूँ। जैसे tables in H T M L search करता हूँ तो यहाँ पे देखो, मैं जाता हूँ इमेजेस के अंदर और यहाँ पे देखो हमारी जो टेबल्स होती है एच टी एम एल के अंदर वो कुछ इस टाइप से होती है। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम यही टेबल्स बनाने वाले हैं और ये भी देखेंगे कि जैसे हमारे ये रो को स्पैन कैसे किया, मतलब जैसे हमारी एक ये रो हो गई, एक ये रो, तो इनको कैसे कंबाइन किया है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं जाता हूं अपने वी एस कोड के अंदर और यहाँ पे अपनी एक नई फाइल बना लेता हूँ tut seven dot H T M L नाम से। ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ पे अपनी जो बॉयलर प्लेट कोड होती है वो लगा लेता हूँ, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा के, और एंटर दबाता हूँ। और उसके बाद जो हमारा टाइटल है यहाँ पे लिख लेता हूँ tables in H T M L, tables in H T M L. ठीक है, तो हमारी टेबल्स बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे table tag का यूज करूँगा एच टी एम एल के अंदर। ठीक है, तो जैसे ही मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेबल और एंटर दबाता हूँ तो जो table tag होता है वो वी एस कोड ऑटोमेटिक मेरे लिए जनरेट कर देगा। ठीक है, और यहाँ पे मैं एक टी आर टैग का यूज करूँगा जो हमारी टेबल की जो रो होती है उसको क्रिएट करने के लिए यूज होता है। ठीक है, उसके अंदर अब हम मेरे को चाहिए कॉलम ऐसे, तो उस कॉलम को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे टी डी यानी टेबल डेटा टैग का यूज करूँगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ नेम और एक और जो कॉलम है वो क्रिएट करके यहाँ पे लिखता हूँ रोल नंबर। ठीक है, और जैसे ही मैं इस फाइल को सेव करके यहाँ से गो लाइव पे जाता हूँ तो जो हमारा पेज है वो अपने ब्राउज़र के अंदर ओपन हो जाएगा। अभी ये ब्राउज़र के अंदर ओपन हो रहा है तो देखो यहाँ पे आ गया नेम और रोल नंबर। ठीक है, तो अभी मैं इसको एक बार साइड बाय साइड ओपन कर लेता हूँ।
और इसको भी मैं यहाँ से टॉगल करने के लिए कंट्रोल बी दबाता हूँ। और जो हमारा ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार दिखाई दे रहा है इसको हटाने के लिए मैं यहाँ पे अल्ट जेड का यूज करूँगा, ठीक है। लेकिन अभी आप बोलोगे ये टेबल कैसे, यहाँ पे तो देखो ये लाइंस दिख रही हैं लेकिन इसमें तो कोई लाइंस नहीं है, ठीक है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक एट्रीब्यूट का यूज करता हूँ। अब एट्रीब्यूट क्या है, तो जो हमारा एट्रीब्यूट होता है वो हमारे H T M L tag को एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है। जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ बॉर्डर और वन टाइप करता हूँ और एंटर दबा के इसको सेव करता हूँ, तो देखो यहाँ पे मेरे इस टेबल के अंदर एक बॉर्डर आ गया, ठीक है। अभी ये यहाँ पे सभी के अंदर बॉर्डर दिखा रहा, तो इसको सी एस एस की हेल्प से हम स्टाइल करेंगे आने वाले जो लेक्चर्स होंगे ना सी एस एस के उनमें। तो मैं यहाँ पे एक इसी जो टी आर है हमारा इसको कॉपी करके और यहाँ पे पेस्ट करता हूँ जैसे ही, तो देखो हमारी एक और जो रो है वो क्रिएट हो गई, ठीक है। तो अब मैं इस नेम की जगह जैसे लिखता हूँ राजू, मेरा नाम ही यूज करता हूँ मैं, और यहाँ पे जैसे रोल नंबर है मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ फोर, तो देखो जो मेरा नेम है उसके नीचे आ गया राजू और जो रोल नंबर उसके नीचे आ गया फोर। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा कि हमारी एक जो सिंपल टेबल होती है वो कैसे क्रिएट होती है। तो अभी मैं आपको बताता हूँ कि टेबल रो क्या होती है और टेबल कॉलम क्या होती है। तो जो यहाँ से लेके जो हमारा देखो इतना सेलेक्ट है ना, तो ये होती है हमारी टेबल रो, और जो हमारे ये होती है इस साइड से ऊपर से नीचे ये होते हैं हमारे कॉलम, जैसे ये और ये। तो इसके अंदर दो रो हैं, दो कॉलम है, ठीक है। और जो हमारा एक ये बॉक्स है जिसके अंदर कोई डेटा होता है वो हमारा कहलाता है सेल। ये हमारी हो गई टेबल रो, ये हमारे हो गए कॉलम, और ये जो हमारा एक पर्टिकुलर बॉक्स है इसको हम बोलते हैं हैं सेल। I hope आपको इतना समझ आया होगा। और जैसे मेरे को एक और कॉलम चाहिए तो जो हमारी टेबल रो है इसके अंदर मैं यहाँ पे जैसे इसको कॉपी लाइन डाउन करके यहाँ पे लिख देता हूँ एस आर सीरियल नंबर के लिए एस आर नंबर, ठीक है। और यहाँ पे भी इसी को एक और कॉपी लाइन डाउन करके यहाँ पे लिख लेता हूँ वन और इसको सेव करता हूँ। तो देखो जो हमारी एक और कॉलम है वो क्रिएट हो गई। तो इसको ऐसे समझो जो हमारा टी डी टैग होता है वो हमारा कॉलम को क्रिएट करने के लिए होता है, और जो हमारा टी आर टैग होता है वो हमारी रो को क्रिएट करने के लिए होता है, ठीक है। फिर यहाँ पे एक और कॉलम क्रिएट करता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ सब्जेक्ट, या फिर मैं यहाँ पे लिखता हूँ रोल, ठीक है। और जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ फ्रंट एंड डेवलपर और इसको सेव करता हूँ तो देखो ये हमारी टेबल है वो इतनी क्रिएट हो गई। और मेरे को जैसे एक और ऐसे ही टेबल रो चाहिए तो मैं यहाँ पे कॉपी लाइन डाउन करके और इसके अंदर जो है डेटा चेंज कर देता हूँ, ठीक है।
और यहाँ पे इनका रोल नंबर कर देता हूँ सिक्स और सेव करता हूँ। तो देखो जो हमारा फ्रंट एंड डेवलपर है वो मेरे को चाहिए कि दोनों का ये सेम है, तो मैं एक ही फ्रंट एंड डेवलपर से काम चलाऊँ, ठीक है। तो उसके लिए जो हमारी देखो ये रो है और ये रो है, तो इनको मेरे को मिलाना पड़ेगा, मीन्स जो मेरी ये बीच की लाइन है ना ये हटानी पड़ेगी। तो इसके लिए मैं यहाँ जो सेकंड टेबल रो है उसके अंदर जो लास्ट में देखो टेबल डेटा है ना, तो यहाँ पे लिखता हूँ रो स्पेन, और रो स्पेन मेरे को कितनी करनी है, दो रो स्पेन करनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टू लिख के सेव करता हूँ। तो देखो ये हमारी इसके अंदर आ गई। और अभी मैं इस जो टेबल डेटा है इसको हटा देता हूँ, ठीक है। और देखो जो हमारी ये रो थी ये हमारी दोनों के अंदर स्पैन हो गई, ठीक है। I hope आपको समझ आया होगा कि हमारी टेबल रो कैसे क्रिएट करते हैं, उस टेबल रो होती है उनको कैसे स्पैन करते हैं। अभी मैं आपको एक सिंपल टास्क देता हूं कि हम टेबल कॉलम को कैसे स्पैन करते हैं। तो उसके लिए आपको देखो जो हमारा टी आर टैग होता है ना उनको स्पैन करना है। तो आपको खुद से सर्च करना है कि हम टेबल के अंदर जो कॉलम होते हैं उनको कैसे स्पैन करते हैं। I hope आपको समझ आया होगा आज का वीडियो कि हम एच टी एम एल के अंदर टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, रो कैसे क्रिएट करते हैं, उनको स्पैन कैसे करते हैं। अगर आज का वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। और साथ में जो हमारी ये वेब डेवलपमेंट की प्लेलिस्ट है इसको यहाँ पे मेरे चैनल के ऊपर जाके प्लेलिस्ट सेक्शन से व्यू फुल प्लेलिस्ट पे क्लिक करके यहाँ से सेव और यहाँ पे क्लिक करके बुकमार्क कर लेना और साथ में इस चैनल को यहाँ से सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। और मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।